नमस्कार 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 दोस्तों, मैं Niklesh Jain Hindi ChessBase India channel पर आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों अब से थोड़ी ही देर बाद मुकाबला शुरू होने वाला है। परहम मघसूदलू, पूर्व विश्व जूनियर चैम्पियन ईरान के बहुत ही ज़बरदस्त टैलेंट, और भारत के आर Praggnanandhaa, इन दोनों के बीच जो है एक ज़ोरदार मुकाबला जो है उसकी शुरुआत होने की उम्मीद है। और देखते हैं कि Praggnanandhaa जो है वो कैसा खेलते हैं। काले मोहरों से मुकाबले को जो है Praggnanandhaa यहाँ पर खेलने जा रहे हैं और परहम सफ़ेद मोहरों से यहाँ पर सामना करेंगे। अभी तक बहुत अच्छा गया नहीं है Praggnanandhaa का ब्लिट्स, तो ये दूसरा दिन है टाटा ब्लिट्स का। देखते हैं आज आ, कैसा खेलते हैं और जैसे भी परिणाम आएंगे उसी से आपकी पूरी लय जो है वो बनती है। क्या पूर्व विश्व जूनियर चैम्पियन को एक ज़बरदस्त चुनौती जो है यहाँ पर दे पाएंगे Praggnanandhaa. और यहाँ पर I think मुकाबला शुरू होने का वक्त जो है वो आ चुका है और जल्दी जो है यहाँ पर हमें मुकाबला देखने के लिए मिलने वाला है। यस, मुकाबला यहाँ पर शुरू होता हुआ Praggnanandhaa ने घड़ी दबा दी है। सी फोर खेल के शुरुआत की है परहम ने। यहाँ पर Praggnanandhaa ने ई फाइव खेला है, इंग्लिश ओपनिंग यहाँ पर होती हुई। Knight C three, so knight F six, knight C six, तो नाइट एफ सी सिक्स, तो फोर नाइट्स इंग्लिश ओपनिंग में यहाँ पर हुआ है। ई थ्री क्या है यहाँ पर परहम मघसूदलू ने और बिशप बी फोर खेलते हुए जवाब दिया, जो कि मेन लाइन है यहाँ पर। क्वीन सी टू परहम ने खेला। Now bishop into C three decide करना होगा, क्वीन से मारेंगे, क्वीन में से मारना मेन लाइन है। बी सी थ्री मारा है यहाँ पर। ओके, Praggnanandhaa ने कैसलिंग यहाँ पर कर लिया है और अब यहाँ पर डिसाइड करना होगा कि अपना डेवलपमेंट कैसे पूरा करेंगे। क्या पहले डी फोर आएंगे या फिर पहले अपने लाइट कलर के बिशप को जो है पहले इसको बाहर निकालेंगे या पहले डी फोर वगैरह खेलेंगे। तो ये एक देखने वाली बात होगी। यहाँ पर पहले बिशप ई टू खेला है। ओके, एंड now यहाँ पर Praggnanandhaa को भी अपना जो लाइट कलर का बिशप है इसको बाहर निकालना होगा। तो देखते हैं वो कहाँ से जो है इस बिशप को गेम में लेकर के आते हैं। और यहाँ पर कैसलिंग बिशप ई टू, और अब यहाँ पर Praggnanandhaa ने डी सिक्स खेला है बिशप को गेम में लाते हुए। यहाँ पे ना अगर आपको बता दूं कि बहुत ज़्यादा गेम ऑलरेडी नहीं खेले गए। ई फोर कर दिया है यहाँ पर परहम मघसूदलू ने। ओके, सो इसका मतलब है कि उन्होंने डी फाइव के स्क्वायर को जो है यहाँ पर बहुत अच्छे से कवर कर लिया है। बिशप एफ फाइव की किसी तरह की संभावना को आपको फ्यूचर में ख़त्म किया है। नाइट यहाँ से यहाँ ट्रैवल करके आ सकता है। खैर नाइट ई एट खेला है Praggnanandhaa ने और इन्होंने किया है डी फोर, अब सेंटर को तोड़ते हुए यहाँ पर परहम मघसूदलू। समय लगभग दोनों खिलाड़ियों का फिलहाल बराबर चल रहा है और यहाँ पर अब Praggnanandhaa को डिसाइड करना है कि वो सेंटर पर एक्सचेंज करेंगे या सेंटर को यूं ही छोड़ेंगे, यहाँ पर कुछ और खेलने की कोशिश करेंगे। एच सिक्स खेला है। मैं आपको बता दूं कि जो डाटाबेस दिखा रहा है ये नॉवेल्टी है, मतलब इससे पहले एच सिक्स कभी नहीं खेला गया है इस पोजीशन पे। तो ये एक इंटरेस्टिंग मूव है। Praggnanandhaa शायद इस बिशप को जो है वो जी फाइव पे आने से रोक रहे हैं यहाँ पर कि जी फाइव वगैरह पे जो है वो बिशप ना आए।
और अब देख रहे हैं यहाँ पर कि जवाब क्या देंगे परहम मघसूदलू यहाँ पर, क्या सेंटर पर एक्सचेंज करेंगे? नहीं, पहले कैसलिंग किया है अपने राजा को सुरक्षित करते हुए यहाँ पर, और Praggnanandhaa ने बिना समय गवाए एफ फाइव खेल दिया यहाँ पर। अब समय का थोड़ा सा दबाव जो है परहम के ऊपर बढ़ता हुआ, और Praggnanandhaa का बहुत ही साफ यहाँ पर संदेश है कि वो किंग साइड से जो है यहाँ पर मुकाबले खेलने वाले हैं। और ये एफ फाइव जो मूव है ये उसी दिशा में उठाया गया कदम है। लेकिन एक बात ध्यान रखने की है कि अगर यहाँ पर पॉन्स एक्सचेंज होते हैं तो डबल बिशप है अपोनेंट के पास, वो कहीं ना कहीं नुकसान पहुंचा सकता है। लेकिन इसमें एक बात ये भी है कि अगर परहम यहाँ पर पॉन एक्सचेंज करने के लिए जाते हैं तो फिर उनके ये दो पॉन अकेले रह जाएंगे यहाँ पर, और उन्होंने डिसाइड किया है ये मारने का डी फाइव डी फाइव। आप देख सकते हो कि बिशप जरूर ओपन हुए हैं, बट यहाँ पर आप देखिए ये दो पॉन यहाँ पर डबल हैं, ये पॉन यहाँ पर सिंगल है। Praggnanandhaa ने भी एक्सचेंज किया और बिशप ए थ्री यहाँ पर आता हुआ, bishop A three, rook F seven, now rook D one से क्वीन पर अटैक, क्वीन गया यहाँ पर Praggnanandhaa का एफ सिक्स पे। और इंटरेस्टिंग पोजीशन है ये डेफिनेटली। यहाँ पे बहुत सोच समझ के आपको चालें चलनी होगी, और यहाँ पर ये देखना होगा कि क्या आप एक काम तो कर दिया, दूसरा भी करेंगे क्या यहाँ पर, F into E five, E into F five भी मारेंगे क्या, ताकि ये बिशप भी थोड़ा बेहतर हो जाए, या इस बिशप को बेहतर करने के लिए कोई और उपाय है यहाँ पर परहम के पास, सोचना होगा। परहम ने सी फाइव खेला है जो थोड़ा सा चौंकाता है, क्योंकि आपने इस बिशप को थोड़ा सा बंद कर दिया है, मतलब ये आप एक्सचेंज करके बिशप ओपन कर सकते थे, बट इस बिशप को यहाँ पे अब बिशप सी फोर आ रहा है, लेकिन उससे पहले यहाँ पर देखना होगा कि क्या प्लान है। ओके, शायद bishop C four, queen B three दोनों एक जोरदार मूव हो सकते हैं यहाँ पर वाइट की तरफ से। तो यहाँ पर Praggnanandhaa कैसे कंटिन्यू करेंगे? Praggnanandhaa ने यहाँ पर रुक बी एट खेला है। ओके, बी सेवन को शायद प्रोटेक्ट कर रहे हैं किसी भी तरह के डबल थ्रेट से बचने के लिए। और अब यहाँ पे बिशप सी फोर और बिशप ई सिक्स आपके पास हमेशा अवेलेबल है। ओके, तो उन्होंने नाइट डी टू खेल दिया है यहाँ पर परहम मघसूदलू ने, और शायद वो नाइट बिशप सी फोर या नाइट सी फोर आने का प्लान कर रहे हैं, लेकिन एक बार उनको एफ इंटू ई फाइव शायद मारना चाहिए ताकि वहाँ का टेंशन खत्म हो जाए ई फोर के स्क्वायर का। और यहाँ पर अब बिल्कुल हाथ तैयार है यहाँ पर Praggnanandhaa का, देखते हैं वो क्या खेलते हैं यहाँ पर, क्या चाल लेकर के आते हैं। और परहम के पास समय का दबाव जो है वो थोड़ा सा यहाँ पर बढ़ चुका है काफ़ी। नेक्स्ट मूव यहाँ पर Praggnanandhaa की बहुत ही इंपॉर्टेंट होगी, समय भी ले रहे हैं अपना, क्योंकि आखिरी मौका है जिसको गेम में आना है। और ये भी एक, एक हल्की सी समस्या तो है इस, इसको बात करें इस नाइट की। खैर बिशप ई सिक्स खेल दिया है उन्होंने, और यहाँ पर अब परहम की बारी है, देखते हैं परहम यहाँ पर क्या मूव लेकर के आएंगे, क्या खेलने वाले हैं अगली चाल यहाँ पर परहम मघसूदलू। ये बहुत महत्वपूर्ण होगी चाल। Knight C four, bishop C four, rook B one, F E five, E E F five, मुझे तो ई एफ फाइव ज़्यादा ठीक लगती है ताकि वो थोड़ा फ्री हो जाएं। और यहाँ पर ये चीज़ ज़रूर आपको ध्यान रखनी है कि एंडगेम में ये जो स्ट्रक्चर है ये कहीं ना कहीं जो है वो थोड़ा सा नुकसानदायक यहाँ पर हो सकता है परहम के लिए। पर हम काफ़ी ज़्यादा सोच रहे हैं, समय काफ़ी उनका कम होता हुआ। ओके, उन्होंने यहाँ पे बिशप सी फोर खेल दिया है। क्या Praggnanandhaa एक्सचेंज करेंगे या कुछ और सोचा हुआ है? एक्सचेंज करते हुए इमीडिएटली नाइट सी फोर आता हुआ, लेकिन यहाँ पर अब देखना होगा कि क्या ये घोड़ा यहाँ पर सुरक्षित है। क्वीन ई सिक्स खेला है बड़ा जल्दी, क्योंकि शायद यहाँ पे एक प्रॉब्लम है। नाइट पीछे हटा है क्वीन ई सिक्स के बाद, नाइट ई थ्री हुआ है और Praggnanandhaa ने F into E four immediately मार दिया। प्रॉब्लम ये है कि अगर क्वीन यहाँ पे मारने के लिए आता है तो क्वीन ए टू आ रहा है, तो क्या यहाँ पे कुछ गलती कर चुके हैं परहम मघसूदलू पोजीशन में, क्योंकि ये पॉन रिकवर होता तो नजर नहीं आ रहा। उन्होंने यहाँ पर सी फोर खेला है और क्या ये नाइट ऊपर नहीं आ रहा अभी? मेरे हिसाब से यहाँ पर परहम के लिए पोजीशन खराब हो रही है, क्योंकि पॉन भी गया है, नाइट डी फोर भी आ गया अभी। और अभी आप देखिए नाइट ई टू वगैरह का चेक भी बहुत डेंजर हो सकता है। यहाँ पे प्रॉब्लम यह है कि अगर ये क्वीन ई फोर मारने आएंगे तो नाइट ई टू चेक और उसके बाद नाइट सी थ्री आपका एक्सचेंज मर रहा है, तो यहाँ पर कुछ तो ब्लंडर हुआ है परहम से। क्वीन डी टू खेला है परहम ने, मतलब ई फोर लेने का विचार जो है वो छोड़ दिया है। और मेरे ख्याल से ये पोजीशन तो अब काफ़ी अच्छी हो चुकी है। नाइट एफ सिक्स आते हुए यहाँ पर बिशप बी टू खेला है यहाँ पर उन्होंने, बट अब सारे पीसेस भी खेल रहे हैं Praggnanandhaa की और पॉन भी अप है यहाँ पर। रुक को लाते हुए डी एट पर, और परहम के पास समय बहुत कम है। क्वीन ए फाइव खेला है उन्होंने, लेकिन उनका टाइम यहाँ पर खत्म हो गया है और Praggnanandhaa ये मुकाबला टाइम से जीत चुके हैं, लेकिन एक्चुअली पोजीशन भी विनिंग है उनकी। परहम बिल्कुल संभाल नहीं पाए और ज़्यादा सोच लिया उन्होंने, और वो मोमेंट जब उन्होंने क्वीन ए फाइव खेला उनका ऑलरेडी समय खत्म हो चुका था, माइनस में टाइम चला गया वहाँ पर। यहाँ पर अगर मैं गेम को कंटिन्यू करूँ थोड़ा सा तो आप जैसे देखिए कि black rook F D D seven खेल सकता है नाइट ई टू के चेक के साथ, और मान लीजिए व्हाइट पॉन रिकवर करे so knight E two check, king H one, और ये दोनों रुक एक्सचेंज करने के बाद नाइट डी वन के जाने के बाद क्वीन सी फोर एक और पॉन यहाँ पे मार लेंगे। और यहाँ पर आप देखिए बहुत ही खतरनाक थ्रेट्स हैं। आ, पीस एक जाना लगभग तय नजर आएगा या फिर चेकमेट हो सकती है। किंग की पोजीशन बहुत ख़राब है, तो ये आप पॉन वॉन जो है यहाँ पर एक्स्ट्रा मार नहीं सकते हो। और तो ये कहना होगा कि एक बढ़िया पोजीशन बना ली थी Praggnanandhaa ने, और जिस पोजीशन में क्वीन ए फाइव खेला भी गया, भले ही टाइम से जीते हैं Praggnanandhaa, बट पोजीशन भी उनके नियंत्रण में थी। और मुझे लगता है कि जो मेन गलती हुई है वो हुई है शायद तक ये सी फाइव का जो प्लान है, और फिर ये जो बिशप लाए हैं, और ये शायद भूल गए कि यहाँ पर क्वीन ई सिक्स बहुत कमाल की चाल Praggnanandhaa ने खेल दी, उसकी वजह से जैसे ही नाइट हटा ए टू पे अटैक था और एफ ई फोर जो है वो आपको मिल गया। और दूसरी फिर गलती हुई, लगातार गलती हुई, C four knight D four. अब आप यहाँ पे क्वीन ई फोर जो है वो मार नहीं सकते थे because of knight E two, king H one और नाइट सी थ्री। तो ये कमाल की टैक्टिक आ रही, टैक्टिक्स आ रही थी जिसकी वजह से अपना प्यादा खोना पड़ा और फिर पोजीशन भी पूरी तरह से परहम के हाथ से निकल गई और जैसा कि नज़र भी आ रहा है परहम बहुत दुखी हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगा। पसंद आया तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखते रहिए ChessBase India. ChessBase India के लिए मैं niklesh jain. जय हिंद दोस्तों।